Hello guys, welcome back to my new blog. आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस चलिए करते हैं ब्लॉग को स्टार्ट, वीडियो में कंटिन्यू रहिएगा।
दोस्तों, लक्ष्य को जो है ना होमवर्क मिला था एक्टिविटी, और एक्टिविटी बनाने के लिए पापा हैं, पापा मदद कर रहे हैं, पापा इसको कटिंग कर रहे हैं जो चिपकाना था, रिया भी मदद कर रही है, और जब मैं किचन से आई तो मुझे भी मदद करना पड़ा इसको एक्टिविटी बनाने में।
दोस्तों अभी संडे रात का ये वीडियो है, मैं संडे रात को वीडियो बना रही हूँ। हम लोग जब सोने जा रहे थे तो लक्ष्य को होमवर्क का याद आता है और हम लोग फिर सारा सोने के लिए क्या सोऊं क्या, फटाफट से इसका सारा होमवर्क कर रहे हैं। इसके पापा ने पहले किया, फिर मैं जब किचन का सारा काम कर ली, फिर मैं जब आई तो मैं कर रही हूँ। क्या करूँ, बच्चे लोग ऐसे हो ही जाते हैं और इसी वजह से आज लेट होने वाला है सोने में और कल स्कूल भी है। और आपको पता ही है इन लोग का कुछ भी होमवर्क अगर रहे तो धीरे धीरे करते हैं, जल्दी करते हैं नहीं। आप लोगों ने देखा ही वीडियो में कैसे ये लोग कर रहे हैं काम, और मुझे मदद करना पड़ता है इन लोगों को होमवर्क में। क्या करूं, अब ऐसा लगता है क्या कि बुढ़ापा तक मैं ही इसका हम लोग को होमवर्क करते रहूं। अब मेरे बिना काम ही नहीं होता है इन लोग का।
और देखिए इसको चिपकाना था फ्रीडम फाइटर का फ़ोटो पिक्चर्स, जो कि रिवोल्ट ऑफ 1857 में इन्वॉल्व थे, तो वही सब इन लोगों के खोज खोज के फ़ोटो कटिंग करके रखा था। फिर मैं फाइनल टच दे दी हूँ आके, क्योंकि इसको जो भी एक्टिविटी या हॉलीडे या जो भी होमवर्क सब वगैरह मिलता है वो सारा काम हम ही लोग करते हैं, मैं या इसके पापा या रिया मदद कर लेती है। और कुछ लक्ष्य अपने से भी कर लेता है तो उसे करना ही पड़ता है क्योंकि वो अभी छोटा है। तो देखिए मैं अभी वही हेडिंग लिख रही हूँ, पहले पेंसिल से लिख रही हूँ, फिर कलर करूँगी कलर से। तो गाइस अभी जो है ना रात के नौ बज रहे हैं और मैं किचन का सारा काम कर ली हूँ और मैं मार्केट गई थी दोपहर में शाम को, इसी वजह से मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी, लेकिन फिर भी किचन का काम मैंने किया और उसके बाद मैं आ गई हूँ इसका एक्टिविटी बनाने, क्योंकि अचानक से ये रात में बोल रहा है, पहले से बोला नहीं था। इस वजह से गैस में मुझे मन नहीं हो रहा था बनाने का, फिर भी बनाना ही पड़ा, कौन बनाएगा। और ये काम करते करते दस बज गया, मीन्स ये तो कर लिया मैंने सारा हेडिंग वगैरह लिख के, फिर इसका नाम लिखवा दूंगी इसी से, क्योंकि लक्ष्य ही लिखेगा नाम, उसी के राइटिंग में होना है। फिर इसका एक और मैथ्स का एक्टिविटी था, ये तो एसएसटी का था, दो एक्टिविटी मिला हुआ था। और ये देखिए पूरा दिन खेलते रहता है, बोलता नहीं है, और रात में सोने के समय बोलता है ताकि मम्मी डांटे नहीं। और ये देखिए अभी रिया करवाएगी ये दूसरा वाला एक्टिविटी, क्योंकि मुझे हिम्मत नहीं है कराने का, तो मैं ये कर, मैंने ये करवा दिया। देखिए ये बनकर तैयार है और रिया दूसरा करा रही है। और यही सब कराते कराते बहुत टाइम हो गया था, मुझे लगता है दस बज गए होंगे, क्योंकि रिया तो सारा चिपकाने का काम कर ली है, मैथ्स का था, लेकिन लिखना तो इसे खुद ही होगा क्वेश्चन वगैरह हर चीज़, क्योंकि इसी के राइटिंग में होना है, ये होमवर्क इसी को मिला है, तो ये धीरे धीरे लिखता है, इस वजह से इन्हें बहुत रात हो गया था सोने में।
और देखिए ये गाइस, ये सुबह का वीडियो है, मीन सोमवार की सुबह का है। और देखिए मैं बना रही हूँ आलू गोभी की भुजिया। सिंपल ही तरीके से बनाती हूँ। आलू गोभी कट भी नहीं किया है, इधर फ्रूट्स भी कट करना है। तो देखिए आलू गोभी को मैं सिर्फ हरी मिर्च और पचफोरन, नमक, हल्दी डाल के बना दिया है। अब बनके तैयार है। रोटी बनाऊंगी, इन लोगों को दूंगी लंच में, क्योंकि ये लोग सब स्कूल ऑफिस जाने वाले हैं। और गैस तेल ज़्यादा हो गया था, इस वजह से मैं भुजिया को साइड में कर ली थी और तेल सारा निकाल ली थी। और फ्रिज में थोड़ा पालक था तो पालक को मैं की भुजिया मैं बना दूँगी थोड़ा सा, और ये केला की सब्ज़ी बनाऊँगी। दो तीन केला पड़ा हुआ था, क्योंकि भुजिया हम लोग को फिर होगा नहीं तो फिर दोपहर में बनाने का मुझे मन नहीं होता है, तो अभी ही बना दूँगी। तो पालक को मैंने फ्राई कर लिया है, फिर ये केला की सब्ज़ी बनाने आ गई हूँ। देखिए सब कुछ तैयार है। इधर दाल भी चढ़ा दूँगी और तो सिर्फ दोपहर में चावल बनाना होगा। और देखिए केला को मैंने मैं पहले फ्राई कर लेती हूँ, फिर मसाला में डाल देती हूँ और सब्ज़ी बन जाता है। और केला की सब्ज़ी ने मेरे यहाँ सबको ही बहुत पसंद है, सबको ही खाते हैं। फिर देखिए ये मसाला पॉट मैं खाली की हूँ, इसको भी सफाई करूँगी, क्योंकि मसाला बहुत कम था और दिवाली है तो सफाई तो करना ही बनता ही है। और देखिए इधर मैं आ गई हूँ बालकनी, क्योंकि मैं आज बालकनी को क्लीनिंग करने वाली हूँ। बालकनी का deep cleaning कर सकते हो आप लोग। तो इधर जो भी छोटा छोटा गमला था तो उधर मैं रख दूँगी, क्योंकि ये सब छोटा छोटा गमला है तो उधर आ जाएगा आराम से। और इधर जो मैं बालकनी में टाइल्स लगा के रखी हूँ, तो इस टाइल्स को हल्का सा गीला कपड़ा से पोंछ दूँगी, क्योंकि गैस डस्ट हो ही जाता है। क्योंकि यहाँ पे जो रोड है ना, थोड़ा सा बिजी रोड है, मार्केट टाइप का है, तो डस्टिंग होता ही है और बराबर ही मुझे सफाई करना पड़ता है। तो मैं एक गीला कपड़ा लेके सिर्फ पानी से ही पोंछ लेती हूँ तो साफ़ हो जाता है, क्योंकि पानी से धोना भी बहुत मुश्किल काम था, क्योंकि पूरा बालकनी गीला हो जाता। और बालकनी में मुझे अभी बहुत काम है, इसी वजह से मैं सिर्फ पानी से ही पोंछ रही हूँ टाइल्स को। और इस बालकनी में देखिए बहुत सारा पेड़ पौधा भी है, तो थोड़ा दिक्कत भी हो रही थी। और ये देखिए खिड़की है, खिड़की में भी अच्छा डस्टिंग वगैरह चिपक गया था, तो इसको ही मैं पोंछ दूंगी। सिर्फ पानी से पोंछ रही हूँ और इसी में साफ़ हो जाता है, क्लीन हो जाता है, और किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ डस्टिंग था और कुछ नहीं था। और देखिए ये जो है ना हल्का सा ही सफाई करने पे साफ़ हो जाता है, फिर भी मैं दो बार पोंछ दे रही हूँ पानी से। और इधर तरफ जो है ना एक साइड और है, उधर भी टाइल्स लगा हुआ है, तो उधर भी मैं पोंछूंगी। बालकनी का, इसी बालकनी का पार्ट है, उधर भी पोंछ दूंगी। और गैस जब मैं सोची कि सफाई कर ही रही हूँ तो इसको भी सफाई कर लेती हूँ, जबकि ये तो रोज़ ही सफाई होता है, लेकिन फिर भी मैं सोची हल्का सा कर लेती हूँ अच्छे तरीके से। आज deep cleaning है हो रहा है तो, क्योंकि रोज़ तो रफली ही पोछा पोंछती हूँ। और गैस ये सब सफाई कर लो ना अगर तो अच्छा लगता है, क्योंकि घर की सफाई तो हो गई है, बालकनी का बचा हुआ था तो मैं वही बालकनी का कर रही हूँ। और मैं सोची आप लोग के साथ शेयर कर लूँ, तो इसी वजह से आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। और गैस ये सब सफाई करते करते मुझे बहुत टाइम लग गया था। देखने में तो छोटा ऐसा बालकनी है, लेकिन इतना ज़्यादा डस्टिंग था कि मैं क्या बताऊँ। और देखिए इधर भी टाइल्स लगाई हूँ तो इधर भी पोंछ रही हूँ मैं।
और इधर भी पोंछने के बाद जो है इधर जो ग्रिल है इसको ही मैं पोंछूँगी, क्योंकि ग्रिल में भी डस्टिंग हो ही जाता है। और सफाई जब कर लो ना बालकनी या फिर घर या अच्छे से, तो अंदर से लगता है कि नहीं मैंने सफाई किया है और मन खुश होता है कि नहीं अब मैं ग्रिल सफाई करने लगी हूँ।
और देखिए यहाँ पे हम लोगों ने किया है सफाई।
और देखने में तो ये छोटा सा बालकनी है, लेकिन इसी को सफाई करते करते मुझे एक बज गया था, दोपहर के एक बज गए थे। ये बालकनी एक और बालकनी है, दोनों को मैंने सफाई किया था। और गैस यही काम करते करते एक बज गए थे। ये देखिए डस्टिंग है ना ये, और गैस मैं इस जो डिज़ाइन है इसके अंदर पूरा डस्टिंग चिपका हुआ था, इस डस्टिंग को सफाई करने में बहुत टाइम लग गया। और मैं सोची हूँ जब भी बनाओगी ना अब ग्रिल वगैरह, आप लोग भी जब भी बनवाओ ग्रिल वगैरह तो सिंपल जैसा बनवाओ जो कि सफाई करने में आसानी हो। इतना डिज़ाइनदार बनाने से बहुत मुश्किल होता है सफाई करने में। फिर भी जब बना चुके हैं हवा है ग्रिल ऐसा, तो मुझे सफाई तो करना ही होगा, तो मैं खुद ही सफाई कर रही हूँ। पानी से सिर्फ सफाई कर रही हूँ क्योंकि पेंट तो इधर हुआ ही था। और ऐसे ही कोने कोने में डस्ट जो है ना बहुत सारा चिपका हुआ था। और आप लोग सफाई कैसे करते हो आप लोग बताना। और ये देखिए मैं आ गई हूँ दूसरे वाले बालकनी में, इधर भी टाइल्स लगाया हुआ है हमने, तो इधर भी मैं सफाई कर रही हूँ, पोंछ रही हूँ पानी से एक कपड़े लेके। और गैस जब मैं पोंछती थी, अब एक मग में पानी डाली थी डुबा डुबा के, तो इतना पानी काला हो गया था कि मैं क्या बताऊं। और ये वाला जो ग्रिल है ना ये सबसे ज़्यादा गंदा था, इसको सफाई करने में मुझे बहुत टाइम लगा और एकदम मिट्टी था इसके अंदर, इतना ज़्यादा गंदा था। मैं आप लोगों को पानी दिखाऊंगी, एकदम ही काला हो गया था। और ये देखिए मैं लगी हुई, इसको दो बार मुझे सफाई करना पड़ा, मीन्स पोंछना पड़ा, क्योंकि सबसे ज़्यादा गंदा यही ग्रिल था। लेकिन अगर एक बार ये सब क्लीन कलर कर लो ना, देखिए इधर भी टाइल्स इधर भी सफाई करूँगी, देखिए कितना काला पानी हो गया था। सफाई कर लो ना तो अंदर से लगता है नहीं कि नहीं मैंने साफ़ सफाई किया है दिवाली में। फिर मैं आ गई गमला को सफाई करने के लिए। गमला का सफाई किया तो गमले में जो है ना मैं एक सरेस कागज़ से घस रही हूँ क्योंकि पेंट करूँगी, और पेंट कर लेने से ना गमला एकदम ही नया हो जाता है और अच्छा लगता है देखने में। और सबसे पहले तो मैं ही देखूँगी इस गमले को, मैं ही बालकनी में रोज आती हूँ, दूसरे के लिए थोड़ी कलर कर रहे हैं। तो ये कलर जो है ना बचा हुआ था ऑरेंज कलर, जब हम लोग घर में पेंट करवाए थे ना वाइट वॉश, तो रखा हुआ था, तो मैं सोची गमले का कलर है इसमें कलर कर देती हूँ। तो कलर बहुत दिन का था तो जम गया था, तो लकड़ी से अच्छी तरीके से मिला लिया और फिर ब्रश से मैं ब्रश कर रही हूँ। और गैस ये गमला जब कलर कर लेती हूँ ना तो गमला एकदम ही नया और लग, एकदम ही साफ़ सुथरा दिखने लगता है, बालकनी एकदम ही नीट एंड क्लीन दिखता है ना, तो अच्छा लगता है, मन खुश हो जाता है। और आप लोगों को पता ही कि सुबह सुबह मैं आती हूँ बालकनी घूमती हूँ, तो ये सब पे नज़र पड़ता है साफ़ सुथरा पे, तो अच्छा लगता है, लगता है कि नहीं हाँ दिवाली की क्लीनिंग हुई है, और मन खुश हो जाता है अंदर से कि चलो मेरा हर चीज़ बालकनी वगैरह हर घर हर जगह हर कोने कोने में नीट एंड क्लीन हुआ है।
तो देखिए एक एक करके मैं गमले को कलर करते जा रही हूँ और गमले जो है ना, सारा जो गमला है मैं प्लेट में रखी हूँ। तो गमला में को प्लेट में ही रख के मैं कलर की हूँ, क्योंकि अगर प्लेट से बाहर कर दूँगी तो बहुत मुश्किल होगा उसको खिसकाना। क्योंकि अगर मैं खिसका रही थी, ये गमला को निकाल दी थी तो बहुत मुश्किल हो रहा था खिसकाना, क्योंकि अगर हाथ से पकड़ो तो हाथ में ही कलर लग जा रहा था। तो मैंने प्लेट में ही रहने दिया और सारे गमले को कलर करके प्लेट से ही खिसका खिसका के साइड कर दिया है। और जब ये सूख जाएगा तब मैं अरेंज करूँगी, क्योंकि अभी कहीं भी अरेंज करो तो हाथ में ही लग जा रहा है, कपड़े में लग जा रहे हैं कलर। तो गैस जो जो मिट्टी का गमला था वो सबको मैंने कलर किया है। और गैस कलर करने से ज़्यादा टाइम तो मुझे इस बालकनी को सफाई करने में लग गया। इतना ज़्यादा मिट्टी और कचरा निकला था, मैं सबको एक पॉलीथीन में डाली और सबको फिर से पोछा लगाई, बहुत टाइम लग गया गाइस इसको सफाई करने में। और मैं यही काम करते करते बहुत ज़्यादा थक गई थी, लेकिन हाँ जब एकदम नीट एंड क्लीन हो गया सारा गमला, मीन सात आठ गमले होंगे, तो आप लोगों को दिखाऊंगी एकदम ही नीट एंड क्लीन, बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए एकदम लग रहा है ना कि दिवाली है मेरे घर में, हर कुछ एकदम साफ़ सुथरा लग रहा है ना। इसको मैं अरेंज करूँगी कल जब सूख जाएगा तो। और ज़्यादा गमला मेरे पास मिट्टी का ही है, प्लास्टिक का कम ही गमला है। तो प्लास्टिक गमले को और ये तुलसी पिंडा को मैंने पोंछ दिया था गीले कपड़े से, क्योंकि उसमें तो पेंट होगा नहीं। और ये देखिए कल मैं अरेंज करूँगी, क्योंकि अभी सूखेंगे आज दिन भर उसके बाद। और गैस जब मैं सोची बालकनी क्लीन हो चुका है बाहर बाहर का एरिया, तो अब मैं आ गई हूँ मेन गेट को सफाई करने के लिए। तो मेन गेट मेरा स्टील का है, तो स्टील में जो है ना हल्का सा कॉलिन डाल के कॉटन कपड़े से सफाई का घस देती हूँ तो साफ़ हो जाता है, वो चमक जाता है। तो मैं इसको भी लगे आज सोचे मैं कर ही लेती हूँ। और ये सब करते करते मुझे एक बज गया।
दोस्तों आज बहुत ज़्यादा काम हो गया था और मैं बहुत ज़्यादा थक गई थी, इसी वजह से आराम कर रही थी। तो अभी एंड कर लेते हैं ब्लॉग को। तो आप लोग को ये ब्लॉग अगर अच्छा लगे तो थोड़ा भी अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। बहुत मेहनत लगा है इस वीडियो को बनाने में और मैं बहुत ज़्यादा थकावट भी मुझे हो गया ये सफाई कर करके। तो गाइस अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए ताकि ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए take care and bye bye.